Emulsion का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में समझ लेते हैं। Emulsion सबसे पहले तो a type of paint used for walls होता है, यानी कि दीवारों पर इस्तेमाल किया जाने वाला एक पेंट होता है जिसे Emulsion कहते हैं, यानी कि जो थोड़ा चिकना पेंट होता है और बिल्कुल अच्छी इससे आपकी दीवारें हो जाती हैं। इसके अलावा a light sensitive coating on paper और film भी होती है Emulsion, यानी कि एक लाइट सेंसिटिव कोटिंग होती है किसी पेपर पर या किसी film पर, तो उसको भी Emulsion कहा जाता है। इसके अलावा मछली का जो तेल होता है या बादाम का जो रस होता है या रासायनिक पायस जो होता है उसको भी Emulsion कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि तेल और सिरके को एक साथ मिलाने से Emulsion बनता है, तो आप कहेंगे mixing oil and vinegar together produces an emulsion. Mixing oil and vinegar together produces an emulsion. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने दीवारों को सफ़ेद पायस का एक कोट दिया, यानी कि सफ़ेद जो Emulsion पेंट है उसका एक कोट दिया, तो आप कहेंगे they give the walls a coat of white emulsion. They give the walls a coat of white emulsion. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।